Friends, यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं NIFTY BANKNIFTY का व्यू, जो कि 19 मई Thursday के लिए क्या रहने वाला है, जो कि कल वीकली एक्सपायरी है। उससे पहले देख लेते हैं निफ्टी और बैंक निफ्टी का आज का क्लोजिंग क्या रहा। जैसा कि निफ्टी और बैंक निफ्टी में आज आपने देखा होगा एक तरह से मूवमेंट जो है पॉजिटिव में था, बट वहाँ पे उस लेवल को एक तरह सस्टेन नहीं कर पाया और मार्केट ऊपर नीचे ऊपर नीचे चलता रहा और एक तरह से बोला जाए तो फ्लैट जोन में यहाँ पे क्लोज हुआ है, जो कि माइनस नाइनटीन पे और माइनस वन थर्टी एट पे बैंक निफ्टी क्लोज हुआ है। तो फ्रेंड्स चलते हैं कल के लिए मार्केट में क्या हो सकता है, कल आपको कहाँ पे एंट्री पोजीशन बनाना है, स्टॉप लॉस और टारगेट क्या होने चाहिए और कहाँ पे आप प्रॉफिटेबल ट्रेड बना पाएंगे। तो चलते हैं ट्रेडिंग व्यू में और चार्ट के माध्यम से समझने की कोशिश करते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे निफ्टी 50 का चार्ट ओपन है जो कि 5 मिनट की कैंडल पे है। जैसा कि प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे निफ्टी जो है 16,100 का एक सपोर्ट जोन बना हुआ है। वहीं पे अगर हम बात करें तो ये 16,200 के ऊपर था, जहाँ पे आपको बाय करने के लिए बोला गया था कि अगर यहाँ पे 16,290 के ऊपर कहीं ओपन होता है तो आपको बाय करना है और ऑलमोस्ट हमारा टारगेट जो है 16,400 के आसपास होना चाहिए। तो ऑलरेडी यहाँ मॉर्निंग में आपने देखा होगा ओपनिंग होने के बाद अच्छा खासा मूवमेंट देके यहाँ पे ऑलरेडी प्रॉफिट बुक हो गया था। फिर वापस से आपको मैंने ये भी बताया था कि मार्केट में यहाँ नीचे आने तक, मतलब आपको यहाँ पे 16,200 के लेवल तक आने तक वेट करना है, उसके बाद यहाँ कहीं पे मिलता है तो आपको वापस से बाय करना है। ये सेम चीज़ मैंने प्रीमियम ग्रुप में भी दिया था और वहाँ पे प्रॉफिट बुक हुआ, और यहाँ पे भी मैंने यहाँ सी दिया था और प्रॉफिट बुक हुआ। बैंक निफ्टी का इधर जब ऊपर से नीचे गिरा तो भी मैंने पुट दिया था और वहाँ भी प्रॉफिट बुक हुआ। एक तरह से प्रीमियम ग्रुप में बहुत अच्छा प्रॉफिट देखने को मिला है। अगर आप भी प्रीमियम मेंबरशिप ज्वाइन करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, आप वहाँ से अकाउंट ओपनिंग करके एक्टिव ट्रेडर बन के आप प्रीमियम मेंबरशिप का बेनिफिट उठा सकते हैं। तो फ्रेंड्स कल के लिए क्या हो सकता है ये हम देखने वाले हैं। तो यहाँ पे आप देखोगे तो निफ्टी में एक तरह से जो 16,200 का यहाँ पे सपोर्ट जोन बना हुआ है, ये कल के लिए वापस से हमारा सपोर्ट जोन का काम करेगा। और इस वीक के लिए जो इस एक्सपायरी में 16,100 का एक मेजर सपोर्ट जोन है और आज जो निफ्टी ने हाई बनाया है ये है 16,400 का लेवल। तो फ्रेंड्स यहाँ पे कल के लिए यहाँ पे होने वाले हैं कि अगर निफ्टी इधर कहीं पे ओपनिंग हो जाता है और ओपनिंग होने के बाद अगर ये डाउन साइड लेता है, अगर मोमेंटम डाउन साइड देता है, तो जब तक ये 16,200 का लेवल ब्रेकडाउन ना दे तब तक आपको यहाँ पे पुट में एंट्री नहीं करना है। 16,200 का लेवल यहाँ पे ब्रेकडाउन देता है तब यहाँ से लेके 16,100 तक का लेवल, मतलब 100 पॉइंट के लिए आप यहाँ पे पुट में एंट्री कर सकते हैं। जैसा कि कल एक्सपायरी है तो उस हिसाब से क्वांटिटी मैनेज करके ट्रेड करिएगा, क्योंकि यहाँ पे प्रीमियम डीकेसी बहुत ज़्यादा होता है और Thursday के दिन मैक्सिमम टाइम मार्केट में मूवमेंट एक तरह से रेंज बाउंड बन जाता है। इस बात का आप ध्यान रखिएगा।
ये तो हो गया हमारे डाउन साइड के लिए लेवल। अगर मान के चलिए अगर ओपनिंग ही यहाँ पे 16,200 के नीचे या उसके आसपास होता है तो ऑलरेडी अगर इस लेवल को ब्रेक डाउन कर देगा 16,200 का लेवल, तो जैसे ही रेड कैंडल बनती है अगला कैंडल भी रेड फॉर्म होता है, या तो यहाँ पे एक कैंडल बनने के बाद थोड़ा सा रिवर्स लेके जो लो बनाएगा उस लो को ब्रेक कर दें, या तो अगली कैंडल ही वहाँ पे रेड कैंडल के बाद अगेन रेड कैंडल बने तो भी आप पुट में एंट्री कर सकते हैं 16,100 के लेवल के लिए। तो ये हो गया हमारे डाउन साइड के लिए लेवल। वहीं पे अगर मैं बात करूँ कि अप साइड में क्या हो सकता है, तो फ्रेंड्स यहाँ पे अगर इधर कहीं ओपनिंग हो जाता है, मतलब ऊपर नहीं होता है, एक तरह से फ्लैट होता है, तो जब तक 16,300 का लेवल, मतलब यहाँ पे जो आज ओपनिंग हुआ था वहीं पे आज आप देखोगे तो सेम लेवल पे यहाँ पे एक तरह से कौन से डेट हुआ उसके बाद आप ट्रेंड देखने को मिला, तो इसी लेवल के ऊपर मतलब 16,300 का लेवल यहाँ पे आने वाला है निकल के, इस लेवल के ऊपर अगर निकलता है मतलब ब्रेक आउट देता है, तब आपको यहाँ पे एंट्री पोजीशन बनाना है और सेम 16,400 तक के लेवल के लिए यहाँ पे आपका टारगेट होना चाहिए, मतलब 100 पॉइंट का यहाँ पे टारगेट होना चाहिए। फ्रेंड्स अगर यहाँ पे मार्केट जो है इसी मोमेंट में रहता है, अगर सुबह ओपनिंग फ्लैट हो जाती है तो आपको थोड़ा देर वेट करना है, डायरेक्टली किसी में एंटर मत करना, क्योंकि अगर फ्लैट ओपनिंग होगी तो क्या होगा, थोड़ा सा नीचे आएगा फिर थोड़ा सा ऊपर जाएगा और इसी रेंज में घूमता रहेगा। तो जब तक इस रेंज में घूमे तो ट्रेडिंग अवॉइड करिए, और जैसे ऊपर का लेवल यहाँ पे ब्रेकआउट दे तो ही एंट्री करना है, या ब्रेक डाउन दे तो ही एंट्री करना है। और दूसरी चीज़, यहाँ पे अगर ओपनिंग ऊपर हो जाती है, मान के चलिए यहाँ पे 16,350 या 400 के आसपास इधर कहीं पे हो जाती है, तो सीधा सीधा आपको कॉल में एंट्री नहीं करना है, अवॉइड कर दीजिए, वहाँ पे वेट करना है। अगर ऊपर जाके इधर कहीं पे आपको मान के चलिए इवनिंग स्टार का कैंडल फॉर्मेशन बनता है या तो इन्वर्टेड हैमर बनता है, तब आपको यहाँ पे पुट में एंट्री करना है ऊपर, क्योंकि यहाँ पे जो लेवल निकल के आ रहा है 16,400 का लेवल, एक तरह से अगर मैं मानूं तो ये हमारा मेजर रेजिस्टेंस लेवल है। इस लेवल को ब्रेकआउट करने के बाद ही मूवमेंट आएगा। जैसा कि मैंने फ्री वाले ग्रुप में भी डाला था कि निफ्टी यहाँ से बाउंस बैक ले रहा है 15,800 के लेवल से, तो बाउंस बैक लेने के बाद 16,400 का लेवल आपको देखने को मिलेगा। तो 16,400 का लेवल आज जो है ऑलरेडी बना चुका है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे बैंक निफ्टी के चार्ट में जैसा कि देख सकते हैं, ये प्रीवियस जो लेवल बना हुआ था कल का, एक तरह से बोला जाए तो ये लेवल हमारा जो है चौंतीस जीरो पचास से लेके एक तरह से चौंतीस हज़ार दो सौ का लेवल है, जो कि कौन से डेट हुआ, और यही हमारा कल के लिए एक सपोर्ट जोन निकल के आ रहा है, जो कि आज आप देखोगे तो सेम इसी लेवल के पास में ही बैंक निफ्टी क्लोज हुआ है। तो फ्रेंड्स अगर मैं डाउन साइड के लिए बात कर लूँ तो कल अगर बैंक निफ्टी इधर कहीं ओपनिंग होने के बाद अगर ये डाउन साइड आता है और जब तक यहाँ पे ये चौंतीस जीरो पचास का लेवल ब्रेक डाउन ना दे डाउन साइड में, तब तक आपको कोई पुट में एंट्री करने की जरूरत नहीं है। अगर इस लेवल को ब्रेकआउट ब्रेक डाउन देता है तब जाके आप पुट में एंट्री कर सकते हैं और आपका लेवल यहाँ तक आना चाहिए, जो कि ऑलमोस्ट ढाई सौ पॉइंट का मूवमेंट देखने को मिलेगा, जो कि तैंतीस हज़ार आठ सौ के आसपास का लेवल आएगा। अगर मान के चलिए इधर से कहीं ओपनिंग ही गैप डाउन हो जाती है मतलब चौंतीस हज़ार के बिलो में, तो आप चौंतीस हज़ार के बिलो में पुट में एंट्री कर सकते हैं सीधा सीधा ढाई सौ पॉइंट के लिए। और कंफर्मेशन के लिए थोड़ा देर वेट कर सकते हैं कि पहला जैसे ही ओपनिंग हुआ है, गैप डाउन ओपनिंग हुआ है, तो पहली रेड कैंडल बन रही तो रेड कैंडल ही बने, वहाँ पे सीधा सीधा शॉर्ट कवरिंग देखने को ना मिले, तब भी आप पुट में एंट्री करके चल सकते हैं। अगर यहीं पे ओपनिंग इधर कहीं पे हो जाती है और यहाँ से मार्केट थोड़ा सा अप ट्रेंड की कंडीशन बनता है, तो जब तक यहाँ पे चौंतीस हज़ार चार सौ का लेवल ऊपर साइड ब्रेकआउट ना कर दे तब तक आपको यहाँ पे कॉल में एंट्री नहीं बनाना है। क्योंकि आज आप देखोगे तो यहाँ पे ओपनिंग होने के बाद ये जो लेवल है, मैं जो बता रहा हूँ चौंतीस हज़ार चार सौ का लेवल, यहाँ पे इसके ऊपर ही सस्टेन किया, उसके बाद वापस से इसने हाई बनाया था, तो सेम यही लेवल है चौंतीस हज़ार चार सौ का लेवल। तो हमारे पास एक तरह से बोला जाए तो दो रजिस्टेंस लेवल है, जैसे इस रजिस्टेंस लेवल को ब्रेकआउट करेगा तब यहाँ पे आप कॉल में एंट्री कर सकते हैं। और ऑलमोस्ट आपका यहाँ पे चौंतीस हज़ार छः सौ का लेवल होगा टारगेट के लिए, जो कि ऑलमोस्ट एक तरह से बोल सकते हैं 200 पॉइंट का मोमेंट देखने को मिल सकता है। वहीं इस वीक के लिए अगर मैं बात करूं कि यहाँ पे रेजिस्टेंस क्या निकल के आने वाला है, तो फ्रेंड्स यहाँ पे बैंक निफ्टी में देखा जाए तो जो कल के इंट्राडे लेवल्स मैंने बताए थे चौंतीस हज़ार छः सौ का ये लेवल है, वहीं पे अगर चौंतीस हज़ार आठ सौ का लेवल मैं मान लूँ तो कल के एक्सपायरी के लिए इस वीक के लिए पूरी तरह से एक रेजिस्टेंस जोन बना हुआ है। तो फ्रेंड्स जब तक लेवल यहाँ पे रीच नहीं होता है उस लेवल के एबॉव में आपको एंट्री करना है, जब तक ना हो तब तक एंट्री ना बनाएं, क्योंकि अगर ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन में एंट्री करेंगे तो आपके ट्रेड के लिए ज़्यादा बेटर रहेगा और यहाँ पे प्रॉफिट भी ज़्यादा देखने को मिलेगा।